सोनाली एक अमीर घर की लड़की थी। उसने अपने परिवार के खिलाफ जाकर अमर नाम के एक गरीब लड़के से शादी की थी। शुरुआत के दिनों में सब अच्छा चल रहा था। अमर की माँ घर का सारा काम करती थी। सोनाली को काम करने की आदत ना होने की वजह से उसे अमर के घर वाले कोई काम नहीं बताते थे। वो सोनाली का अपनी बेटी की तरह ख्याल रखते थे। अमर भी एक कंपनी में काम करता था। अमर, घर में बैठकर मैं बहुत बोर हो गई हूँ, चलो ना कहीं बाहर घूम के आते हैं। फिर वो दोनों बाहर घूमने चले जाते हैं। अरे वो ड्रेस देखो ना कितनी सुंदर है, मुझे वो ड्रेस दे दो ना खरीद के। फिर वो दोनों वो ड्रेस खरीदने अंदर चले जाते हैं। ड्रेस की प्राइस देखकर अमर दंग रह जाता है। बाप रे, इतने पैसों में तो मेरे घर का हफ्ते भर का राशन निकल जाएगा। इतनी कंजूसी क्यों कर रहे हो अमर, ये ड्रेस इतनी महंगी भी नहीं है, दे दो ना प्लीज़। लेकिन सोनाली, अभी मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, पगार होने को भी अभी हफ्ता है, मैं उसके बाद तुम्हें ये ड्रेस खरीद के दे दूंगा। मैं इतने दिन नहीं रुक सकती, और हफ्ते भर में ये ड्रेस सेल हो गई तो? नहीं नहीं, मैं ये रिस्क नहीं ले सकती, मुझे ये ड्रेस अभी चाहिए। फिर सोनाली अपने पापा को फ़ोन लगाती है। हेलो पापा, मुझे अभी आप 2000 रुपये भेजो, मुझे एक ड्रेस पसंद आई है। फिर सोनाली के पापा उसे तुरंत पैसे भेज देते हैं। तुम्हें पापा से कहने की क्या ज़रूरत थी सोनाली, ये ड्रेस खरीद के तो मैं भी दे सकता था तुम्हें, बस एक हफ्ते भर की तो बात थी। अरे पापा ने पैसे दिए तो क्या हुआ, इसमें कौन सी शर्म। मेरे पापा मुझसे बहुत प्यार करते हैं, वो मेरे लिए इतना तो कर ही सकते हैं। फिर वो दोनों वो ड्रेस खरीद कर घर आते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं। सोनाली हर बार कुछ ना कुछ डिमांड किया करती थी। पता नहीं मैंने तुम में ऐसा क्या देखा, इतना कंजूस भी कोई होता है क्या, जो इतनी गर्मी है और तुम एक AC भी नहीं लगवा सकते। ऊपर से तुमने पापा से भी कहने को मना किया है, पापा तो दहेज में सब दे रहे थे। पता नहीं तुम में ऐसी कौन सी खुददारी है जो एक चीज़ भी नहीं ले सकते मेरे पापा से। बाहर इतनी गर्मी है, मेरे से तो रूम में बैठा भी नहीं जाता। मैं आज ही पापा से AC के लिए बात करती हूँ। तुम्हें जो करना है वो करो, वैसे मेरी बात तो सुनती कहाँ हो तुम। AC लगवाना है तो लगवा लो, लेकिन मेरी बात भी सुन लो। AC लगवाने के बाद मैं उस कमरे में नहीं सोऊंगा। ये क्या बात हुई अमर, अगर मेरे पापा ने AC दे भी दिया तो कौन सा आसमान टूट जाएगा। अरे वो अपनी बेटी को तो दे रहे हैं ना। मैं तुम्हारे पापा को अच्छे से जानता हूँ, वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते और मुझे नीचा दिखाने के लिए वो कोई भी मौका नहीं छोड़ते। साथ में तुम्हारा भाई, वो भी हमेशा मेरी बुराइयां करता रहता है। पता नहीं उन लोगों को अमीरी का इतना घमंड क्यों है। मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी अमर, और तुम्हें मेरे पापा और भाई को लेके कोई गलतफहमी है। मैं जा रही हूँ मेरे पापा को फ़ोन करने। लेकिन सोनाली मेरी बात तो सुनो, ऐसे हर रोज़ कोई ना कोई बहाना बनाकर अपने पापा से पैसे मांगना अच्छी बात नहीं है। लेकिन सोनाली अमर की कोई बात नहीं सुनती। वो अपने पापा से कह के एक AC मंगवाती है।
अगले दिन सुबह सोनाली की सास उसके लिए नींबू शरबत लेकर आती है। ये लो बेटा नींबू शरबत। अरे माँ जी, आपने तो इसमें बर्फ डाला ही नहीं, ये तो बिल्कुल भी ठंडा नहीं है। अरे बेटी, सुबह से लाइट चली गई थी, अभी थोड़ी देर पहले ही आई है। फ्रिज में पानी भी ठंडा नहीं है और बर्फ भी नहीं है। उनकी बातें सुनकर सोनाली को बहुत गुस्सा आता है। पता नहीं कैसे फटीचर लोगों से मेरा पाला पड़ा है। जब से इस घर में शादी करके आई हूँ तब से मेरी किस्मत फूट गई है। पता नहीं मुझे इस फटीचर से प्यार कैसे हो गया। इतना कहकर सोनाली वहां से गुस्सा होकर अपने कमरे में चली जाती है। उनकी सारी बातें अमर सुन लेता है। मुझे माफ़ कर दो माँ, मेरी ही गलती थी कि मैंने इतने अमीर लड़की से शादी की जो बड़ों की इज्जत भी नहीं कर पाती। सोनाली की तरफ से मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। अरे बेटा, तुम्हारी शादी को अभी दिन ही कितने हुए हैं। वो बहुत बड़े घर की लड़की है, उसे इस घर में एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अब वो बेचारी इतने अमीर घर से हमारे गरीब घर में आई है, इसमें उसकी क्या गलती है? उसे थोड़ा टाइम दे बेटा। लेकिन माँ, सोनाली को मैंने शादी से पहले ही सब बोल दिया था कि मैं उसकी सारी ज़रूरतें पूरी नहीं कर पाऊंगा। मुझे पता है कि वो एक अमीर खानदान में पली बड़ी लड़की है, इसलिए मैंने सब उसे पहले ही क्लियर कर दिया था कि हमारे इस छोटे से घर में वो कैसे एडजस्ट कर पाएगी। तब उसने कहा था कि मेरा साथ हो तो उसे कुछ नहीं चाहिए, और अब उसकी डिमांड तो देखो, ये तो दिन ब दिन बदतमीज होती जा रही है माँ। बेटा, प्यार में लोग अंधे हो जाते हैं, लेकिन शादी के बाद असली दुनिया में आते हैं। तू चिंता मत कर, सब ठीक हो जाएगा। अमर के घर वाले सोनाली का बहुत ख्याल रखते थे। खुद की इच्छा मार के वो उसकी हर ज़रूरतें पूरा करने की कोशिश करते थे। अरे सुमन, ये देखो, मैंने बहू के लिए कुल्फी लाई है, लेकिन मुझे माफ़ कर देना, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं ला पाया। अरे इसमें कौन सी बड़ी बात है। फिर सुमन सोनाली को कुल्फी देने उसके पास आती है। अरे बेटी, ये देखो, अमर के पापा ने खास तुम्हारे लिए कुल्फी लाई है। छी, मुझे नहीं चाहिए ये कुल्फी, पता नहीं कैसे कैसे गंदे हाथों से बनाई होगी ये कुल्फी, थोड़ा भी हाइजीनिक होगा या नहीं क्या पता, आप ही खा लो ये कुल्फी। तभी दरवाजे पे एक आदमी आता है। अरे मैडम, ठाकुर साहब ने ये AC यहाँ पे डिलीवर करने को कहा था। अरे हाँ भैया, आओ ना, अंदर आओ। अरे बहू, अमर तेरे लिए लोन पे AC खरीदने वाला था, तो तूने इतनी जल्दी क्यों की? अगर उसके भरोसे बैठी तो अगली गर्मी तक तो AC घर में आएगा ही नहीं। लोन के पैसे भरने के लिए उतनी कमाई भी तो होनी चाहिए ना, जो आपके बेटे के पास नहीं है। जाने दो, कोई बात नहीं। अरे भैया, AC की अच्छे से फिटिंग कर देना। AC की फिटिंग होने के बाद सोनाली अपने पापा को फ़ोन करती है। हेलो पापा, AC आ गया है, फिटिंग भी हो गई है। Thank you so much पापा। अरे सोनाली, ये क्या, मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं AC लगवा दूंगा। तुम हर बार अपने पापा को मौका क्यों देती हो मुझे नीचा दिखाने का? देखो अमर, तुमने पापा को समझा ही नहीं। एक तो वो हमारी कितनी चिंता करते हैं। देखो ना, अभी एक फ़ोन कॉल पर ही घर में AC आ गया। पता नहीं तुम्हें उनसे क्या प्रॉब्लम है। जाने दो, तुम AC की ठंडी हवा खाओ, मैं अभी तुम्हारे लिए चाय लेकर आती हूँ। फिर रात को सोनाली अपने रूम में AC चलाकर सो जाती है, लेकिन अमर को नींद आती ही नहीं। कैसे आती, उसकी खुददारी को चोट जो लगी थी। फिर वो अपने माता पिता के कमरे में आता है। अरे क्या हुआ बेटा, सोया नहीं अभी तक? नहीं माँ, पता नहीं इसकी हर एक ज़रूरत कैसे पूरी कर पाएंगे हम। अब तो उसके पापा से कह के भी उसने AC लगवाया है। पता नहीं इस महीने का बिजली का बिल कितना आएगा। इसे तो ये भी नहीं पता कि इसके पापा पैसे को लेकर मुझे कितने ताने मारते हैं। मैं जानती हूँ बेटा कि तू दिन रात कितनी मेहनत करके पैसे कमाता है। तू एक काम कर, मेरे गहने बेचकर सोनाली के पापा के पैसे लौटा दे। अरे माँ, तू क्या पागल हो गई है क्या? तूने सोचा भी कैसे कि मैं तेरे गहने बेच दूंगा? तू चिंता मत कर, मैं कोई और रास्ता निकाल लूँगा। फिर अगले दिन सुबह, अमर सुनो ना, कल मेरे भाभी का जन्मदिन है। भैया ने उनके लिए सरप्राइज बर्थडे पार्टी रखी है, हम सबको बुलाया है वहाँ। मेरा बिल्कुल भी जाने का मन नहीं है सोनाली, तुम अकेले ही चली जाओ। पहले तो तुम कहते थे कि पापा और भाई तुम्हारी हमेशा बुराई करते हैं, अब वो तुम्हें इतनी इज्जत देकर बुला रहे हैं और अब तुम मना कर रहे हो। बेटा अमर, अब वो इतना कह रही है तो मान जाओ ना। वैसे भी वो हमारे समधी लगते हैं, ऐसे उन्हें मना करना अच्छा नहीं लगता बेटा। ठीक है माँ, अगर आप कहती हो तो हम ज़रूर चलेंगे। फिर सोनाली सबके साथ मिलकर अपने पापा के घर आती है। हैप्पी बर्थडे भाभी। Thank you so much Sonali. ये देख तेरे भाई ने मुझे क्या गिफ्ट किया है, डायमंड नेकलेस। मैंने उससे बस डायमंड की अंगूठी मांगी थी, लेकिन उसने मुझे पूरा नेकलेस ही ला कर दिया। देख तेरा भाई मेरा कितना ख्याल रखता है। तेरा पति रखता है क्या तेरा इतना ख्याल? अरे हाँ भाभी, वो तो मेरा बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखते हैं। सोनाली को अपने भाभी से जलन होने लगती है। फिर वो अपने मम्मी पापा के पास आती है। पता नहीं ये लड़की कब सुधरेगी, इसके तो हर रोज कोई ना कोई नई नई डिमांड रहती है। इसकी डिमांड पूरी करते करते तो हम एक ना एक दिन कंगाल हो जाएंगे। तभी वहाँ पर सोनाली आती है। क्या हुआ माँ, क्या किया भाभी ने? अब क्या बताऊँ बेटा, शादी हमेशा बराबरी वालों में ही होनी चाहिए। एक तो हमने इतने अमीर बहू लाकर सबसे बड़ी गलती की है, हर बार पैसों का रोब झाड़ती रहती है, घर का एक काम नहीं करती। कल तो इसने हद ही कर दी, सोहम से कहा कि अगर उसने डायमंड का नेकलेस नहीं दिया तो वो ये घर छोड़कर हमेशा के लिए मायके चली जाएगी। हर बार ऐसी धमकी देती रहती है। उसके बर्ताव के कारण तो हम तो परेशान हो गए हैं बेटा। अपनी माँ की बातें सुनकर सोनाली को अपनी गलती का एहसास होता है। उसे पता चल जाता है कि उसने भी अनजाने में अपने भाभी जैसा ही बर्ताव किया है। पार्टी होने के बाद वो अपने घर वालों से माफ़ी मांगती है। मुझे माफ़ कर दो अमर, मैंने तुम्हारा दिल दुखाया है। आज तक तुम मेरी हर ज़रूरत का ख्याल रखते आए हो, लेकिन मैं ही तुम्हें समझ नहीं पाई। मैंने तो माँ जी और पापा जी का भी दिल दुखाया है। आप दोनों ने तो मेरी हर इच्छा पूरी करने की कोशिश की है, लेकिन मैंने ही आपसे बदतमीजी से बात करके आपका दिल दुखाया है। लेकिन अब मुझे मेरी गलती का एहसास हुआ है। हमें ये AC नहीं चाहिए। आज से मैं मेरे पापा से कुछ भी लाने को नहीं कहूँगी। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है अमर। उस दिन के बाद सोनाली अपने सास ससुर और अमर के साथ प्यार से रहने लगती है।